बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel Komal hacks में। आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसी ट्रिक लेकर आई हूँ जिससे आपकी silai machine बहुत ही तेज़ी से चलना शुरू हो जाएगी, वो भी सिर्फ एक माचिस की हेल्प से। तो आप लोग जानते हैं कि माचिस हम किचन में यूज़ करते हैं, लेकिन इसके बहुत सारे ऐसे यूजेस भी मैं आप लोगों को बताऊंगी जिससे आपको बहुत ही आसानी होगी और आपकी मशीन कभी भी ख़राब नहीं होगी और आपकी मशीन हमेशा साफ़ सुथरी और इसी तरह चमकती रहेगी जिस तरह से मेरी चमक रही है। सो मेरी मशीन मशीन को पाँच साल हो चुके हैं, ये कोई भी न्यू मशीन नहीं है और इसको मैं चला रही हूँ और बहुत ही अच्छे से चलती है और हर दफ़ा मैं ये ट्रिक ट्राई ज़रूर करती हूँ, क्योंकि अक्सर हम कपड़े खुद सिलाई नहीं करते, अक्सर हम बाहर से करवाते हैं, तो हमें ज़्यादा मतलब दो दो महीने चार चार महीने हमारी मशीन बंद रहती है, तो इसी वजह से वो बहुत हैवी हो जाती है और उसमें मट्टी बन जाती है। तो ये आज मैं आप लोगों के साथ एक ऐसी ट्रिक शेयर करूँगी कि आपकी मशीन कभी भी ख़राब नहीं होगी। और एक गलती ये हम करते हैं कि जो भी हमारे पास सामान आता है वो हम मशीन में डाल कर रख देते हैं, तो ये गलती आप लोगों ने बिल्कुल भी नहीं करनी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने इस पर शॉपर अंदर डाली हुई है, क्योंकि हम मशीन में ऑयल डालते हैं तो उसकी वजह से मशीन बहुत ही ख़राब हो जाती है और बहुत ही गंदी हो जाती है, जिसकी वजह से चिपचिपाहट आ जाती है। तो ऐसा बिल्कुल भी ना कीजिए। यहाँ पे मैंने देखी शॉपर डाल दिया, इसी तरह से आप भी शॉपर्स डाल कर रख दिया करें ताकि जब शॉपर ख़राब हो जाए तो आप शॉपर चेंज कर लें। और इस तरह के बॉक्सेस हमारे पास खानों में आते हैं तो इस बॉक्सेस को आप बिल्कुल भी ना फेंका करें। इसमें आप यहाँ पे जो भी रील्स बनते हैं या सारी जो भी मशीन की एसेसरीज होती है वो सारी डालकर आप यहाँ पे रख सकते हैं ताकि आपकी मशीन कभी भी ख़राब ना हो, क्योंकि हम यहाँ पे ये सारी चीज़ें रखते हैं अंदर बॉक्सेस में तो यहाँ पे धागे अटक जाते हैं मशीन में और ये सारी मट्टी उसमें चली जाती है, जिसकी वजह से मशीन हमारी बिल्कुल भी सही नहीं चलती। और हमारी जब भी हम मशीन निकालते हैं तो ये हमारी बिल्कुल भी नहीं चल रही होती या हैवी हो जाती है। तो आज एक ऐसी ट्रिक शेयर करूंगी जिससे आपकी मशीन हमेशा के लिए अच्छी हो जाएगी और हमेशा अपनी मशीन को साफ़ सुथरा रखें, इसी तरह बिल्कुल भी ना भरा करें, क्योंकि मैंने अभी सिलाई की थी तो इस वजह से यहाँ पे सारी फिर से भर गई है, लेकिन मैं जब भी रखती हूँ तो इसको खाली करके रखती हूँ ताकि ये मशीन हमारी ख़राब ना हो। और आप लोग देख सकते हैं कि मैंने इस पर रैपर्स डाले हुए ताकि मशीन अंदर से ख़राब ना हो और मैं रैपर्स पे चेंज करती रहती हूँ। इस तरह पार्सल की रैपर्स हमारे पास आती रहती है तो वो रैपर्स आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इसमें हमारे नाम लिखे होते हैं तो हम फेंक भी नहीं सकते, इसकी वजह से मैं यहाँ पे रीयूज़ कर देती हूँ। उसके बाद जब ख़राब हो जाती है तो तब उस पर नाम वगैरह निकाल कर उसके बाद ही फेंक देती हूँ। सो यहाँ पे अपने अपने बॉक्सेस हमेशा साथ रखा करें ताकि आपको ईजी हो और आप कभी भी मशीन में ये कचरा ना डाला करें, मतलब जो भी मशीन की एसेसरी होती है, सुई वगैरह, वो सारी चीज़ें इसमें ना डाला करें। तो आज मैं यहाँ पे मैं आपको बताऊंगी आप माचिस की मदद से किस तरह से इसको साफ़ कर सकते हैं। यहाँ पे जो भी मशीन के टूल्स होते हैं वहाँ पे हम मट्टी जम जाती है और इसमें ना बहुत सारे धागे ऐसे होते हैं जो अटक जाते हैं, निकलने का नाम ही नहीं लेते। आप कितनी भी मर्जी ब्रश से साफ़ कर लें वो नहीं निकलते। तो यहाँ पे आप, यहाँ पे जो आप मैंने, आप देख सकते हैं कि किस तरह से मैंने तीली को जलाकर यहाँ पे रख रही हूँ ताकि इसमें जो भी अटका होगा, धागा होगा या कुछ भी होगा ना, वो यहाँ से निकल जाए, मतलब वो जल कर राख हो जाएगा और आपकी मशीन साफ़ हो जाएगी। और जो मट्टी वगैरह भी होगी ना वो भी निकल जाएगी। क्योंकि हम, लेकिन इस टिप्स, इस ट्रिक को करने से पहले आप एक दिन पहले ना इस मशीन में ना पूरा ऑयल लगाकर, ऑयल तो सबको पता है कैसे लगाना होता है, तो पहले ऑयल लगा के रख दिया करें। उसके बाद ये दूसरे दिन या कुछ घंटों के बाद आप ये ट्रिक करेंगे ना तो आपके जो भी मशीन में प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व हो जाएगी। मतलब कुछ टाइम आपको, मतलब कुछ तीलियाँ आपको यूज़ करनी होगी और उसकी मदद से आपकी मशीन बिल्कुल ही अच्छे से अच्छे वर्क करेगी। और मैं आपको चला के भी दिखाऊंगी, ये इतनी फास्ट हो जाती है, आपको बाहर भेजने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इस तरह करने से आपकी मशीन बिल्कुल ही साफ़ हो जाएगी और इसमें जो भी मट्टी धागा होगा वो सारा निकल जाएगा, जल जाएगा। तो इससे आपकी मशीन वैसे ही न्यू हो जाएगी, क्योंकि इसके टूल्स हमेशा जम जाते हैं। तो इसी वजह से यहाँ पे इसको हीट अप भी मिल जाती है, मतलब हीट मिल जाती है, जिसकी वजह से ये इजीली ये इजीली बहुत ही अच्छे से वर्क करेगी और इसको हीटअप भी हो जाएगा और इसकी जो भी अंदर मट्टी होगी, जो भी मतलब इसमें रुआ फंस जाता है वो भी निकल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने, मेरी तिल नीचे गिर गई थी तो यहाँ पे मैंने रैपर्स रखी हुई है तो वो जल रही थी। तो इसी वजह, इस बात का ख्याल रखिएगा कि मतलब ऐसा ना हो कि आपकी तीली या कुछ ऐसा मशीन में रह जाए और बाद में आपको नुकसान उठाना पड़े। तो अब एहतियात ज़रूरी है। और इस तीली की इसको सीधा करके भी आप यहाँ पे लगा सकते हैं ताकि यहाँ पे जो भी धागा होगा या कुछ भी होगा अटका हुआ होगा तो वो निकल जाएगा। उम्मीद है आप लोगों को मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी और ये इस तरह की टिप्स और ट्रिक्स मैं आप लोगों को अपने चैनल पे लाती रहूँगी। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और लाइक कर दें, आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको नोटिफिकेशन हर वीडियो की मिलती रहे। और उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी और ये ट्रिक ज़रूर आजमाइएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में भी ज़रूर बताइएगा। और मैं सिंधी स्पीकिंग हूँ, अगर मेरी उर्दू आपको अच्छी ना लगे तो प्लीज़ माजरत, क्योंकि मुझे उर्दू बोलना इतना नहीं आता, लेकिन मैं कोशिश करती हूँ कि आप लोगों को उर्दू में समझाऊँ। अगर आप लोग सिंधी में चाहते हैं तो मैं सिंधी में भी आपके लिए वीडियो बना दूँगी। So I hope you like the video. कल मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। और ये मशीन इतनी तेज़ हो जाती है कि आपकी सोच से ज़्यादा। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि कितनी फास्टली चल रही है और मेरे हाथों में भी दर्द नहीं हो रहा। तो ये ट्रिक ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको भी पसंद आएगी। और अपनी मशीन को हमेशा ढक के रखा करें, कवर करके रखा करें और इस पर रैपर ज़रूर लगाया करें। जब भी आपको बंद करना हो तो ख़ासकर इस मशीन को बिल्कुल ही साफ़ करके रखा करें, तभी आपकी मशीन हमेशा सेव रहती है और अपनी मशीन की लाइफ भी बढ़ती जाती है। सो कल मिलेंगे, अल्लाह हाफिज़, मुझे दीजिएगा इजाज़त।